वाले हैं। और साथ ही ये जो मॉडल पेपर है इसी पैटर्न जो basically model paper Bihar board जारी क्यों करता है सबसे पहले ये जानिए। इसका जारी करने का रीज़न क्या होता है ये जान लो। इसका जो बिहार बोर्ड का जो मॉडल पेपर जारी करने का रीज़न होता है कि आपको क्वेश्चन पेपर बताना कि आपका जो क्वेश्चन का लेवल रहेगा वो किस लेवल का आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनने वाले हैं, वो लेवल आपको बताना होता है बिहार बोर्ड का बेसिकली, ठीक है। और साथ ही पैटर्न क्या रहने वाला है ये होता है आपका बताने का मकसद बिहार बोर्ड का कि क्या किस पैटर्न पे आपको जो है क्वेश्चन एग्जाम में दिए जाएंगे। तो बेसिकली ये कुछ इन्फॉर्मेशन है एंड ये कुछ बेसिक सा इन्फॉर्मेशन है जैसा कि आप लोग जानते होंगे। और यह वीडियो को सभी स्टूडेंट को इस प्रकार देखना है कि 2022 परीक्षा का क्वेश्चन पेपर जो है हम आपको सॉल्व करवा रहे हैं और एक एक क्वेश्चन का आंसर देना है। बाद में देखिए, पहले देखिए एक एक क्वेश्चन का आंसर जरूर देना है आपका। देखो दो सेक्शन होता है, एक सेक्शन ए होता है, एक सेक्शन बी होता है। सेक्शन ए जो होता है आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होता है एंड सेक्शन बी आपका जो है सब्जेक्टिव क्वेश्चन होता है। ध्यान दीजिएगा। चलो आज की शानदार कमाल की जो है भौकाल क्लास की जो है शुरुआत करेंगे। आपका सेक्शन ए जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होता है। अब चलिए आप लोग आंसर देना शुरू कीजिएगा। Question number one two have four option, out of which only one is correct. You have to mark your selected option on the OMR sheet. You have to attempt only 50 question. यानी आपका एक से हंड्रेड, यानी एक से आपका जो एक सौ तक ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेगा, जिसमें से मात्र और मात्र पचास क्वेश्चन का आंसर देना है। अगर डेली और जबरदस्त तरीके से अगर आप लोग तैयारी करते हैं तो एग्जाम में आप लोग जाकर भौकाल मचा दोगे। एक भी क्वेश्चन आपका छूटने वाला है नहीं, एक एक क्वेश्चन का आप लोग इजीली आंसर दे सकते हो। लेकिन डेली निरंतर अभ्यास आपको जरूरी है। निरंतर जब तक अभ्यास नहीं करोगे फिर दिक्कत है। निरंतर जब तक आप, आप लोग अभ्यास करोगे तो एक भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में छूटने वाले नहीं है। एक एक क्वेश्चन का आप लोग जो है इजीली आंसर दे सकते हो। यहाँ देखिए बात हो रही the snake was killed by Rohit की बात हो रही है और यहाँ पर पूछा जा रहा है करेक्ट एक्टिव वॉइस क्या होगा। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है इसका एक्टिव वॉइस पूछा जा रहा है क्या होगा। तो सिंपल सा देखो सब्जेक्ट the snake है, ऑब्जेक्ट क्या रोहित है, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाएंगे रोहित, ओके। अब देखो जब भी क्या हो वाज प्लस क्या मिले we three मिले, तो आपको याद रखना इसका एक्टिव, इसका अगर पैसिव रहेगा तो इसको एक्टिव बनाएंगे तो क्या होगा we to वाले ऑप्शन चूज करना, यानी किल्ड। तो किल्ड का क्या होगा किल्ड हो गया, और जो सब्जेक्ट स्नेक था वो ऑब्जेक्ट स्नेक बन गया, यानी ऑप्शन क्या होगा ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। समझ गए, ऑप्शन क्या होगा ए होगा, यानी रोहित किल the snake, इसका पैसिव बनाएंगे तो क्या होगा, देखो ऑब्जेक्ट क्या है the snake, जैसे we to मिलेगा तो क्या होगा वाज किल्ड का किल्ड ही होगा पैसिव वॉइस में। बात लगता है जो सब्जेक्ट रोहित है यहां पर ऑब्जेक्ट बन जाएगा, याद रखना ऑप्शन ए इसका क्या है बिल्कुल सही जवाब है। बहुत बढ़िया जबरदस्त आंसर। क्वेश्चन देखते के साथ ऐसी तैयारी करो कि दूसरा स्टूडेंट को जो है सोच में पड़ जाए आखिर तैयारी हुई तो हुई कैसे और हुई तो हुई कहां से तैयारी कर ली।
अब आंसर दो। प्रश्न देखिए पूछा क्या जा रहा है, प्रश्न देखिए पूछा क्या जा रहा है, प्रश्न पूछा जा रहा है क्या, dash you, dash you spare a few minutes for me की बात हो रही है। अगर आपने अपना स्पेयर किया यानी किसी को अपना टाइम देते हैं, खाली समय देंगे, तो वैसे सिचुएशन में आप लोग यूज करना है कुड का यूज करना। याद रखना ऑप्शन क्या होगा, बी इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। यहाँ पर क्या होगा, कुड, यानी could you a spare a few minutes for me हो जाएगा। ऑप्शन क्या होगा, बी इसका बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अगले प्रश्न की बात करें, क्वेश्चन नंबर थ्री, जबरदस्त क्वेश्चन है, फटाफट आंसर लगाओ। प्रश्न पूछा जा रहा है क्या, मिस्टर सिन्हा ऑप्टेन जो है dash to Delhi on business trips की बात हो रही है और पूछा जा रहा है choose the correct tense form. अब बताओ यहां पर कौन से जो है टेंस फॉर्म जो है बिल्कुल करेक्ट होगा। अब आंसर दीजिए, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एक एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग याद कर लीजिए, एग्जाम में जाकर भौकाल मचा दोगे। चलो आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। प्रश्न है mister Sinha obtain dash to Delhi जो है ऑन बिजनेस ट्रिप्स। अब देखो जब भी क्या मिले ऑप्टेन जैसे मिले, याद रखना एग्जाम में प्रश्न एक मार्क्स यहां से बनेंगे। देखो हम आपको एक एक ट्रिक बताऊंगा, ऐसा नहीं कि हम रटवाने वाला एक एक ट्रिक पे आपको जो है बताऊंगा। जैसे क्या मिले ऑप्टेन जैसे मिले तो याद रखना we one या वी फाइव वाले ऑप्शन चूज करना, यानी सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। अब देखो मिस्टर सिन्हा बाबू के लिए क्या यूज करोगे, मिस्टर सिन्हा की बात हो रही है तो याद रखना मिस्टर सिन्हा के लिए वी फाइव का यूज करोगे तो वी फाइव गो का क्या होगा, गोज हो जाएगा, यानी ऑप्शन क्या होगा, गो का क्या लग जाएगा यहाँ पर गोज लगेगा, ऑप्शन सी, यानी mister Sinha often goes to Delhi on business trips होगा, ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है ना। तो आपको जो जो ट्रिक बता रहा हूं, जैसे ये ट्रिक हुआ, क्या ट्रिक यहां से निकला, यहां से ट्रिक निकला क्या आपका ऑफ्टन है, जैसे ऑफ्टन मिलेगा तो क्या लगाओगे we one या वी फाइव का आपको वर्ब का चूज करना, एक मार्क्स आपके एग्जाम के झोली में। बात आ गई समझ में? ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चल लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, जब यहां पर देखो सी होगा, क्या होगा यहां पर चार का सी होगा, कहोगे सर जी ऐसा क्यों हो गया, देखो अब देखो सी यहां पर ये नहीं होगा क्योंकि देखो ही आस्क मी है तो यहां पर क्या होगा ही सेड टू में, सेड टू किसमें हो गया आस्क मी बदला, ओके। अब कोमा इन्वर्टेड कोमा बदला क्या होगा वेयर। अब देखो ये जो the book है ऑब्जेक्ट उसको क्या होगा सब्जेक्ट बनेगा और इस एम आर किसमें वाज या वेयर बदलता है, है ना, तो ऑप्शन इसका सी होगा, ए बिल्कुल नहीं होगा। अब देखो अगर हम कंफ्यूज करेंगे तो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, क्या करना है कंफ्यूज जो है नहीं होना है। जब भी क्या होगा अगर हम मान लो अभी जैसे कंफ्यूज किए तो बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो गए बस, लेकिन कंफ्यूज नहीं ना, ऑप्शन सी, ठीक है। चलिए जी बहुत सही, जबरदस्त, एकदम कंफ्यूज नहीं होना है, हम कंफ्यूज करेंगे, अभी तो शुरुआत हुआ, अभी पिक्चर भी बाकी है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, five number question, five number question देखिए, अब आंसर लगिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। प्रश्न पूछा जा रहा है क्या, Rajesh dash a car last year, जैसे मान लो लास्ट ईयर हो, लास्ट कार हो, लास्ट पेन हो, लास्ट डैश हो, तो कुछ भी लास्ट के बाद अगर मिलेगा तो वैसे कंडीशन में आपको we to वाले ऑप्शन चूज करना, तो बाय का बॉट हो जाएगा ऑप्शन बी, क्या हो जाएगा B O U G S T, buy का बॉट हो गया बी टू, क्या होगा Rajesh bought a car, car last year होगा ऑप्शन बी, ठीक है ना। चलिए जी बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, अब आंसर लगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। प्रश्न पूछा जा रहा है क्या, my shoes were too tight that I could hardly walk की बात हो रही है। यहाँ पर पूछा जा रहा है अंडरलाइन वर्ड का क्या होगा। देखो जैसे टाइट है इसका क्या होगा, क्लोज फिटिंग होगा, बिल्कुल आपका अंडरलाइन वर्ड का मीनिंग, तो ऑप्शन क्या होगा बी, याद रखना टाइट क्लोज फिटिंग। ओके चलो जी, बहुत बढ़िया, बम आप लोगों का आंसर जो है भौकाल मचा देते हो। मेरे स्टूडेंट की एक ही पहचान है, क्वेश्चन देखते एक साथ जो है भौकाल मचा देते हैं, यही पहचान है Education Galaxy छात्र की। चलिए सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए और आंसर लगे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। प्रश्न देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जरा चूज the correct जो है सेंटेंस बताना आपको कौन से करेक्ट सेंटेंस है। अब देखो अब असली मजा आएगा ना, अब देखो बताना है, एक तो पोएट भी है फिलोसफर है, तो कौन सा, यानी मेरा जो सिस्टर है वो क्या है, पोएट और फिलोसफर दोनों है, क्या लगा हुआ है, my sister is a poet and philosopher, बिल्कुल सही उत्तर होगा, यानी ऑप्शन डी इसका क्या होगा, बिल्कुल सही जवाब है। बहुत बढ़िया, बिल्कुल करेक्ट। मेरे शेर और शेरनियों मचा दो एकदम, आपका ये क्वेश्चन पेपर जो है ये आपका हिरन है, एकदम तोड़ दो क्वेश्चन पे, एकदम टूट पड़ो। चलो अब टूट पड़ना ये नहीं कि उस पर एकदम लड़ाई करके ही टूटना है ना, इसका मतलब ये है कि आपको आंसर देना है, है ना। चलो आंसर लगाइए क्वेश्चन नंबर एट देखिए, अब आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। प्रश्न पूछा जा रहा है this is the letter Sohan wrote it की बात हो रही है, यहाँ पर पूछा जा रहा है चूज द करेक्ट कॉम्बिनेशन। देखो कॉम्बिनेशन बेसिकली होता है क्या, हम पहले बता देता हूँ। कॉम्बिनेशन होता है दो सेंटेंस को जोड़कर एक बिल्कुल सटीक। फॉर एग्जाम्पल अगर हमने बोला one plus one equal to कितना, टू होता है, हम इसको लिख सकते हैं three minus one equal to two लिख सकते हैं, तो इसी को कहते हैं कॉम्बिनेशन, यानी दो सेंटेंस को जोड़कर एक सेंटेंस बनाना है। तो आपको बताना है इसमें से कौन सा सेंटेंस बिल्कुल सही है, तो जो भी चाहते हो ऑप्शन ए चूज के बिल्कुल, यानी this is the letter which which Sohan wrote, बिल्कुल ही आपका कॉम्बिनेशन करेक्ट बैठेगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। यहां पर पूछा जा रहा है क्या, I have a lot of work की बात हो रही है, और पूछा देखो I have a lot of work क्या होगा, एट टाइम्स, क्या होगा, एट टाइम्स हो जाएगा। अब ऑप्शन देखो, ऑप्शन दिख गया बिल्कुल, यानी जब भी हो, सॉरी जब भी क्या ये लॉट ऑफ वर्क हो तो उसके बाद ज्यादा सटीक ऑप्शन आपका ये एट टाइम्स ही बैठेगा, और आपका ये सेम क्वेश्चन इसी प्रकार पूछा जाएगा, आपको कोई भी चेंज नहीं किया जाएगा, ना ऑप्शन ना सेम, ठीक है, याद रखना। चलो ये क्वेश्चन जबरदस्त क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है what is he angry की बात हो रही है, और यहाँ पर पूछा जा रहा है कि करेक्ट प्रीपोजिशन। अब देखो यहाँ पर आपको बताना है कौन सा प्रीपोजिशन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। अब आंसर दीजिए, चलो आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। प्रश्न देखिए और जल्दी से जल्दी कोशिश कीजिए आंसर देने का, क्योंकि आप सभी के पास टाइम बिल्कुल भी नहीं है। देखो आज तीन स्टूडेंट टॉपर बने हैं, है ना, तीन मेरे स्टूडेंट टॉपर बन चुके हैं, जो कि कंपटीशन से जो है भरपूर था, उसमें से तीन निकले, जो कि बहुत बड़ी बात है। अभी इसके बाद भी फिर टॉपर का चयन होगा, फिर देखेंगे कौन कौन से जो है स्टूडेंट भौकाल मचाते हैं, एकदम कमाल करते हैं। चलो आंसर लगाते हैं। चलिए इसका क्या होगा सही उत्तर, प्रश्न देखिए और आंसर लगिए। प्रश्न पूछा क्या जा रहा है, प्रश्न पूछा जा रहा है क्या, what is he angry की बात हुई, यहाँ पर पूछा जाए करेक्ट प्रीपोजिशन क्या होगा। आपको पता होगा एंग्री के बाद जो है क्या लगता है, एंग्री के बाद हमेशा आपका अबाउट प्रीपोजिशन यूज होता है। तो फिलहाल यहाँ पर अबाउट क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा, what is he angry about, यानी ऑप्शन ए। चलिए जी बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह पूछा जा रहा है क्या, choose the correctly spell word, कौन सा स्पेल आपका बिल्कुल सही है ये बताना है। तो देखो कमिट की बात हो रही है तो C O double M I T commit होता है ना, ऑप्शन क्या होगा बी इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा, याद रखना commit C O double M I T. Okay चलो अब देखो पूछा जा रहा है क्या, पूछा जा रहा है क्या, चूज the correctly जो है सिनोनेम की बात हो रही है, क्विक जो है इसका सिनोनेम क्या हो जाएगा, अब आंसर दीजिए। देखो प्रश्न का लेवल देखिए, किस लेवल के आपके परीक्षा में प्रश्न पूछे जाएंगे, जरा देखो, जरा ध्यान से देखो इस आदमी को, इस क्वेश्चन को देखो। ये मासूम से क्वेश्चन दिखने वाला क्वेश्चन बहुत ही खतरनाक क्वेश्चन है। चलो आंसर दो इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा, जल्दी जल्दी आंसर लगाओ, जल्दी जल्दी आंसर लगाओ। यानी इसका जो है आ, सिनो आ, सिनोनेम बताना है आपका क्या होगा, क्विक की बात हो रही है, इसका समानार्थी शब्द क्या होगा, क्विक का रैपिड हो जाएगा। तो ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा, याद रखना। ये सभी क्वेश्चन याद रखना, ओठ पे रखना है, जैसे क्वेश्चन पूछे और तुरंत आंसर देना। देखो science of science of the life of animals की बात हो रही है, अब आपको बताना है science of the life of animals जो है आ, इसके लिए पूछा जा रहा है क्या, गिव वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, इसके लिए वन वर्ड कौन से सब्स्टिट्यूशन होगा, यानी आपको पूछा जा रहा है जैसे जानवरों के लिए जो विज्ञान होता है उसके लिए क्या होता है, जूलॉजी होता है सब्जेक्ट, है ना। तो ऑप्शन क्या चूज करोगे, ऑप्शन इसका डी बिल्कुल सही जवाब है। क्या हो जाएगा डी, है ना, डी जी बिल्कुल डी बिल्कुल सही है। चलो अब देखिए क्वेश्चन में चौदह पूछा जा रहा है क्या, no news dash good, no news हमेशा आपका सिंगुलर होता है तो इसके साथ आप, आपका is option होगा, याद रखना no news is good news option A. चलिए अगले प्रश्न की अगर बात करते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन टेम्पररी है, टेम्पररी मत जो है इसका पूछा जाए एंटोनम क्या होगा, यानी इसका प्रया इसका विलोम पूछा जा रहा है क्या हो जाएगा, अब आंसर लगाओ। जो होगा एंटोनम जो पूछा जा रहा है क्या होगा, यानी इसका विलोम पूछा जा रहा है क्या होगा, जल्दी जल्दी आंसर लगाओ, जल्दी जल्दी भौकाल मचा दो। जैसे मान लीजिए कोई टेम्पररी है, मतलब किसी का जैसे जॉब है, ठीक है, मानो माना कि सपोज किसी का जॉब है, ठीक है, तो उसका जॉब जो है वो क्या है, वो टेम्पररी है। टेम्पररी मतलब हो गया अस्थायी है, तो जाहिर सी है परमानेंट हो जाएगा, अस्थायी हो जाएगा इसका विलोम ऑप्शन ए क्या होगा, option A. Very good. Next question की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह, एकदम जबरदस्त प्रश्न आ चुका है। पूछा जा she said comma inverted comma I do not like this की बात हो रही है, और यहां पर पूछा जाए चूज the correct जो इनडायरेक्ट नरेशन। अब बताओ यहां पर जो है इसका इनडायरेक्ट नरेशन क्या हो जाएगा, आपके पास चार ऑप्शन यहां पर दिया गया। अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी आंसर दो।
क्वेश्चन देखिए और आंसर देखिए। देखो पूछा जरा क्या, इसका इनडायरेक्ट नरेशन बनाना है और जो भी चाहता ऑप्शन है इसका ये चूज किया, बिल्कुल सही उत्तर है। क्या होगा, she said that she did not like that होगा, यानी ऑप्शन है। अब कैसे होगा देखो ध्यान से देखिए, प्रश्न में ज्यादा दम तो है नहीं, प्रश्न में ज्यादा दम है, बोलोगे सर जी दम तो कहाँ रहेगा, है ना, क्योंकि तैयारी इतना मस्त जबरदस्त करा देंगे तो क्वेश्चन दमदार भी जो है ना वो आपके सामने एकदम फीका पड़ जाएगा। ठीक है, क्या होगा, वो क्वेश्चन आपके सामने फीका पड़ जाएगा, उतने बढ़िया आपको हम क्वेश्चन करवा देंगे, है ना। चलो आंसर इसका क्या होगा, बहुत बढ़िया। चलो जो भी शायद इस क्वेश्चन का ऑप्शन क्या चूज कर, देखो सबसे पहले तो पहले क्वेश्चन समझिए। प्रश्न पूछा जरा क्या, she said comma inverted comma I do not जो है I do not like this की बात पूछा जाए, इसका इनडायरेक्ट नरेशन बनाना है। तो देखो सबसे पहले आपका टारगेट क्या होना, जब भी इनडायरेक्ट पूछा जाए डायरेक्ट से, तो देखो सबसे पहले ये देखो सी सेड है, एकदम ऑब्जेक्ट नहीं है, no change, she said comma inverted comma that, I जो फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट यानी सी के अकॉर्डिंग चेंज होगा तो सी, और do not बदलेगा did not में, लाइक this like हो गया, दिस बदलता है डैट में, ऑप्शन ए, ऑप्शन क्या होगा, ए हो जाएगा। चलो बहुत सही, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन में सत्रह। अब यहां पर पूछा जा रहा है क्या, करेक्टली जो है स्पेल्ड वर्ड क्या होगा, स्पेलिंग आपको बताना कौन सा स्पेलिंग इसका करेक्ट होगा। आपके पास चार ऑप्शन यहां पर दिया गया, अब आंसर दीजिए। तुथेक की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, तुथेक की बात हो रही है, तो तुथेक का क्या होगा आंसर, जल्दी जल्दी आंसर लगाओ, इसका करेक्ट आंसर क्या। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखिए और आंसर दीजिए, इसका क्या होगा सही उत्तर, जल्दी जल्दी एकदम भौकाल मचा दो, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। चलो बहुत बढ़िया, वेरी गुड, ऑप्शन सी आ रहा है बिल्कुल। तुथेक के स्पेलिंग होता है T double O T H A C H E होता है, यानी तुथेक मतलब हो गया आपका दांत दर्द, जैसे नहीं होता तुथेक हो रहा है, यानी ऑप्शन सी बहुत सही। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अठारह नंबर प्रश्न है क्या, An ass is dash dull animal की बात हो रही है और यहाँ पर बताना करेक्ट ऑप्शन। देखो डल, डल डल, कल कल, चलो चल, हलो हल, एग्जाम हम। देखो डॉ, जैसे डॉ से शुरुआत हो इसका प्रोनाउंसिएशन तो ए डल एनिमल हो जाएगा, है ना, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, याद रखना क्या होगा, An ass is a dull animal. Okay चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, उन्नीस नंबर प्रश्न है क्या, all the books on that shelf dash to me. अब देखो सेल्फ के बाद आपका we one ही लगता है तो यहाँ पर बिलोंग होगा, है ना, और देखो ऑल ऑफ द बुक्स की भी बात हो रही है तो ऐसे कंडीशन में आपको we one का ही ऑप्शन चूज करना याद रखना, तो यहाँ पर बिलोंग होगा। और इस प्रकार का जब भी प्रश्न पूछा जाएगा तो याद रखना हमेशा we one ही का चूज करने, एग्जामिनर आपको वी फाइव का समझ के चूज करवाने के लिए देगा क्वेश्चन, लेकिन आपको we one choose करना, ठीक है। तो यहाँ पर होगा all the books on that shelf belong to me होगा ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए, अब आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। प्रश्न है चूज द करेक्ट सेंटेंस, आपको बताना कौन सा सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट है। तो इस क्वेश्चन का क्या होगा, हाँ I accept that offer होगा, ऑप्शन बी इसका क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलो अगला प्रश्न देख लेते हैं, इक्कीस में क्वेश्चन पूछा जा रहा है क्या, बात आगे समझ में, यहाँ पर क्या लगेगा आपके ऑप्शन है इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा, क्या होगा, प्लीज थिंक ओवर, यहाँ पर थिंक ओवर बिल्कुल करेक्ट होगा। Please think over my proposal one second, यानी कृपया मेरे प्रस्ताव जो है एक बार फिर से जो है विचार करें। किसी को नहीं होता है प्रपोजल को जो है उसको विचार करने के लिए कहते हैं, इसका करेक्ट है। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 देखिए आंसर लगाओ, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो पूछा जा रहा है। ही इज जो है सिंपैथिक डैश द पुअर की बात हो रही है और यहाँ पर बताना है करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, कौन से ऑप्शन होगा। तो आपको पता होगा सिंपैथिक के बाद हमेशा जो है टू लगता है, तो सिंपैथिक टू द पुअर हो जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 23 पूछा जा रहा है क्या, he dash go there regularly की बात हो रही है और यहाँ पर बताना ऑक्सिलरी वर्ब। जब भी क्या हो, जैसे ही की बात हो रही है तो जैसे रेगुलरली हो तो वहां पर यूज टू का आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा, यानी he use to go there regularly. Option क्या होगा 23 का ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए 24 नंबर क्वेश्चन देखिए, प्रश्न पूछा जा रहा है क्या, हिज वर्क सेटिस्फाई मी की बात हो रही है। अब यहां पर आपको बताना है कौन से ऑप्शन आपको पूछा, चूज द करेक्ट जो है पैसिव वॉइस। अब बताओ इसमें पैसिव वॉइस करेक्ट क्या हुआ, तो आपको पता होगा एक हमने सेटिस्फाई का आपको बात बताए थे, इसके बाद क्या लगता है, इसके बाद हमेशा विथ लगता है इसका पैसिव वॉइस में। तो देखो बस इतना सा लॉजिक लगाए तो ऑप्शन हमने जैसे चूज इतना सा लॉजिक लगाए तो ऑप्शन ए यहाँ से करेक्ट हो गया, सिंपल सा है। देखो मी का क्या हो गया, मी का आई हो गया। अब जैसे we to लगा रहेगा तो हमने बताया था वाज या वह लगेगा सब्जेक्ट अकॉर्डिंग, तो आई वाज सेटिस्फाइड सेटिस्फाई, और पैसिव वॉइस में बाय लगता है, लेकिन यहाँ पर सेटिस्फाई के बाद क्या लगेगा, पैसिव में विथ लगेगा, जो हिज वर्क सब्जेक्ट है यहाँ पर ऑब्जेक्ट बन जाएगा, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा ए इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, 25 नंबर क्वेश्चन। अब पूछा जा रहा है क्या, ही वाज लीनिंग जो है डैश से वॉल की बात हो रही है और यहाँ पर बताना है करेक्ट प्रीपोजिशन। देखो आपको हमने बताया था लीनिंग के बाद हमेशा जो है अगेंस्ट लगता है, लीनिंग के बाद हमेशा क्या लगता है, कौन सा आपका प्रीपोजिशन लगता है, तो अगेंस्ट लगता है। अब जैसे हमने ये ट्रिक बताया था तो यहाँ तो कोई अगेंस्ट है नहीं है, यहाँ पर अगेंस्ट है नहीं है, यहाँ पर अगेंस्ट है नहीं है, लेकिन अगेंस्ट दिख गया। अगेंस्ट भैया किस ऑप्शन में, ऑप्शन डी में है, जो कि डी बिल्कुल सही उत्तर है। लीनिंग जैसे लिखे याद रखना अगेंस्ट लगा देना। बात आ गई समझ में, बात आ गई समझ में सभी को। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आ, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में 26 पूछा जा रहा है क्या, I dash heard the remark की बात हो रही है, तो आई के बाद क्या लगेगा, तो ऐसे बात है माई सेल्फ लगेगा, तो कौन सा ऑप्शन होगा, I myself heard the remark होगा ऑप्शन ए। चलो बहुत बढ़िया, आप सभी का आंसर एकदम बुमबाम कर रहे हो। चलिए क्वेश्चन में 27 देखिए आंसर लगे, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, अब आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। क्या होगा, all depends on his passing the examination होगा, याद रखना डी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 देखिए आंसर दीजिए, इसका सही उत्तर क्या होगा। प्रश्न पूछा जाए क्या, लेटेस्ट नाउ प्ले डैश की बात हो रही है, यहां पर बताना है कौन से ऑप्शन आपका जो है बिल्कुल करेक्ट होगा, है ना।
चलिए बहुत बढ़िया, 28 का जो भी छात्र ऑप्शन इसका ए चूज करिए। यहाँ तो क्वेश्चन टैग लगाना तो यहाँ पर क्या होगा, शैल we, बिल्कुल सही उत्तर होगा ऑप्शन ए। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 पूछा जा रहा है which is the shortest dash to Agra की बात हो रही है, तो क्या होगा, शॉर्टेस्ट क्या होता है, रूट, रूट का स्पेलिंग होता है आर ओ यू टी ई होता है ना, तो 29 का क्या होगा, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, चलो जी बहुत बढ़िया। 13 में क्वेश्चन देखिए, there dash been steep rise in prices की बात हो रही है। अब बताना है इसमें कौन सा करेक्ट, करेक्ट ऑप्शन होगा। देखो बात हो रही है करेक्ट ऑप्शन, जैसे बिन दिखा तो बिन दिखा तो जाहिर सी बात है हैज या have been वाले ऑप्शन चूज करना है ना, तो हैज या have been, जैसे बिन दिखेगा या तो हैव लगेगा या तो हैज लगेगा सब्जेक्ट, तो देयर के साथ हमेशा क्या लगता है, हैज लगता है, तो यहां पर क्या होगा, there has हो जाएगा ना, तो ऑप्शन यहाँ पर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। याद रखना क्या होगा, there has लगेगा जब भी क्या दिखे बिन जैसे दिखे, देखो दिमाग देता आपको एक ट्रिक, देखो जैसे बिन दिखे तो आपको याद रखना या तो हैज लगेगा या तो हैव लगेगा सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। ठीक है, चलो यहाँ पर क्या होगा, there has been a steep जो है राइज इन प्राइसेस होगा, ऑप्शन इसका सी। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 31। 31 देखिए और आंसर लगे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। प्रश्न देखिए और आंसर लगिए। प्रश्न पूछा जा रहा है क्या, one of the boys in the camp dash जो है फॉलन इल की बात हो रही है, यहाँ पर बताना करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, मतलब कौन से ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा, ये प्रश्न पूछा जा रहा है। तो क्या होगा, वन ऑफ द बॉयज की बात हो रही है, इन द कैंप हैज होगा। आप लोग सर जी आखिर यहाँ हैज ही क्यों लगा, तो यहाँ पर देखो फॉलन यानी F A double L E N, fallen यानी भी थ्री लगा, भी थ्री जैसे लगा रहेगा या तो हैव वाले ऑप्शन होगा या तो हैज लगेगा। तो देखो all sorry one of the boys की बात जैसे ही होगा तो यानी सिंगुलर में होगा, यानी इसके लिए हैज का यूज होगा, याद रखना ऑप्शन इसका सी। ठीक है, चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 32 पूछा जा रहा है क्या, सी ट्राइड एवरी प्लान की बात हो रही है और यहाँ पर बताओ निगेटिव सेंटेंस क्या होगा। अब बताओ यहाँ पर निगेटिव सेंटेंस की बात हो रही है तो सिंपल सा है क्या होगा, थर्टी टू का आंसर बिल्कुल she left no plan untried हो जाएगा, ऑप्शन इसका क्या होगा ए बिल्कुल होगा। सी ट्राइड एवरी प्लान का क्या होगा निगेटिव, सिंपल सा नो लग गया यानी she left no plan untried, option क्या होगा ए। ठीक है, चलो 33 देख लेते हैं। क्वेश्चन में 33 पूछा जरा क्या, ही केम here dash की बात हो रही है, यहाँ पर बताना करेक्ट ऑप्शन क्या होगा। देखो ही केम हेयर क्या होगा, रिसेंटली होगा, रिसेंट कभी यूज ही नहीं होता, ये जब भी होता है रिसेंटली ही यूज होता है। तो 33 का क्या होगा ऑप्शन इसका बी बिल्कुल सही जवाब है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हो। क्वेश्चन नंबर 34 देखिए आंसर लगे इसका करेक्ट आंसर क्या हुआ, पूछा जाए चूज द इनकरेक्ट सेंटेंस, आपको बताना इनकरेक्ट सेंटेंस इसमें जो है कौन सा होगा। तो देखो ही के साथ क्या लगा, ही बिलोंग्स फ्रॉम बिहार, बिल्कुल सही उत्तर है। मोहन टीचर्स बायोलॉजी, ये पूछा, यहाँ पर पूछा इनकरेक्ट सेंटेंस बताना है।
क्या बताना, इनकरेक्ट सेंटेंस। तो यहाँ पर आपको पता होगा तो बिलोंग्स के बाद क्या होता है आपको पता होगा। देखो मोहन टीचर्स बायोलॉजी, ये बिल्कुल करेक्ट सेंटेंस है। We reach school at ten M, at ten M से ये भी सही है। Ten miles is a long distance, ये भी सही है। लेकिन आपको यहाँ पर ये गलत है, ऑप्शन ए ही गलत है। बोलोगे सर जी ऐसा कैसे गलत हो गया? देखो जब भी बिलोंग्स होता है, हमने आपको बताया था जब भी क्या हो बिलोंग्स हो तो उसके बाद बिलोंग्स टू लगता है, बिलोंग्स क्या लगता है, टू लगता है यहाँ, लेकिन फ्रॉम लगा हुआ है, तो ऑप्शन ए इसका क्या हुआ, बिल्कुल, क्योंकि हमको इनकरेक्ट सेंटेंस ही पूछा गया था ना, तो यहाँ पर इनकरेक्ट क्या हुआ, याद रखना ही बिलोंग्स टू बिहार होता सही होता, लेकिन यहाँ पर फ्रॉम दे दिया तो इसलिए गलत हो गया, ठीक है। चलो जी बहुत बढ़िया। जैसे आप लोग जैसे मोहन कोई भी जैसे बिलोंग्स टू यूएसए देखे होंगे, क्वेश्चन भी पढ़े होंगे ना, तो वही है ना। चलो पैंतीस देखिए आंसर लगे, शुगर डैश इन वाटर की बात हो रही है, तो यहाँ पर क्या हुआ, तो जाहिर सी बात शुगर के साथ क्या लगेगा, हमेशा जो है बी फाइव लगता है, तो डिसॉल्व हो जाएगा, तो यहाँ तो ऑप्शन है ही नहीं। हाँ लेकिन देखो यहाँ पर ऑप्शन है डिसॉल्व होएगा, ऑप्शन सी, हाँ ऑप्शन तो है ही। चलो पैंतीस का क्या होगा, पैंतीस का ऑप्शन सी हो जाएगा, याद रखना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, थर्टी सिक्स क्वेश्चन देखो और आंसर लगाओ, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, प्रश्न देखो और आंसर लगाते चलिए जल्दी जल्दी। चलो जिनका हाथ दर्द कर रहा है वो चैट नहीं करो, आंसर सिर्फ देखते चलो, ठीक है। Choose the correctly spell word, बताओ कौन से करेक्ट वर्ड होगा, तो एप्रीसियंस जो होता है A double P E R A N C होता है, तो ऑप्शन थर्टी सिक्स का क्या होगा, ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए सैंतीस नंबर प्रश्न है, the purse was full dash money. देखो जो पर्स जो था वो किससे मनी था, फुल था, किससे, मनी से फुल था, तो क्या होगा, ऑफ मनी, है ना, यानी the purse was full of money. Now option क्या होगा, बी इसका बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, ये देखो कितने इजी प्रश्न है, ये सब तो आप लोग आराम से सॉल्व कर सकते थे। चलो अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, she was late dot she could not catch train की बात हो रही है, यहाँ पर कॉम्बिनेशन दो सेंटेंस को ऐड करके क्या करना है, एक सेंटेंस बनाना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, यानी सिंस जो है शी वाज लेट, यानी since she was late she could not catch the, simply जैसे तैसे लिख दिए, सिंपली सिंस लगा, ऑप्शन इसका करेक्ट हो गया, बस देख लो सिंपल सा है। चलो अगला क्वेश्चन देखिए, उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, आ, राजा जो है said comma inverted comma I am hungry की बात हो रही है। अब बताओ इसका इनडायरेक्ट नरेशन क्या होगा, क्या बनाना है, इसका इनडायरेक्ट नरेशन की बात हो रही है। अब बताओ कौन से ऑप्शन आपका इसमें करेक्ट होगा, क्या बताना है, इनडायरेक्ट नरेशन बनाना है। तो बोलोगे सर जी इसका तो आंसर ऑप्शन सी होगा, बिल्कुल क्या होगा, Raja said comma inverted comma that I first person subject यानी राजा के लिए लगेगा ही, और is M R was when बदलता तो he was hungry हो जाएगा, तो ऑप्शन क्या होगा उनचालीस का सी होगा। चलो चालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में चालीस है, तो इसे वहां पर क्या यूज करूँ, मस्ट ही यूज करोगे, है ना, तो वहां पर क्या करोगे, मस्ट यूज करोगे, यानी जैसे हो गया मस्ट ही कम टू डे, मतलब क्या उसे जो है आज आना चाहिए, यानी must he come today, option B, ठीक है ना। चलो मैथ का क्लास कब होगा, मैथ का भी क्लास तो पढ़ा ही नहीं रहे, बाकी सब पढ़ा रहे, एक मैथ ही नहीं पढ़ा रहे। तो मैथ का मेन है क्या, स्टूडेंट। अच्छा हाँ, कल सुबह सीन डैश जो है Agra to visit the Taj Mahal की बात हो रही है। तो देखो आई जैसे हैव लग गया है ना, जैसे क्या हो गया आई के साथ हैव लग गया, तो जैसे हैज हैव के साथ क्या लगेगा बिन वाले ऑप्शन चूज करना, तो आई के साथ क्या लगेगा, आई के साथ तो हैव लगा ही है, तो सिंपली यहाँ पर बिन ऑप्शन चूज कर लेना, ऑप्शन डी। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बयालीस, क्वेश्चन नंबर बयालीस देखिए, she return to the dash of the accident की बात हो रही है। तो देखो यहाँ पर कौन से ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, तो याद रखना क्या होगा सीन्स, तो सीन्स जो होता है ना एस सी ई एन सी, बिल्कुल सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, बयालीस का सी। ठीक है, चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन तैंतालीस देखिए, यहाँ पर पूछा जाए करेक्ट सेंटेंस बताओ, कौन से आपका करेक्ट सेंटेंस होगा ये आपको बताना है। अब आंसर लगाओ, आंसर दो क्वेश्चन तैंतालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा, वेरी नाइस ऑप्शन बी होगा। देखो करेक्ट, देखो द पुअर आर जो है हेटेड जो है एवरीवेयर होगा, यानी इस क्वेश्चन का तैंतालीस क्या होगा बी, इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। क्या हो जाएगा, the poor are hated everywhere, है ना, यानी जो गरीब से जो है नफरत जो होता है वो कहाँ होता है, एवरीवेयर होता है, option B, B is the right answer for this question, तैंतालीस का बी। चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, फोर्टी फोर का आंसर लगाओ, इसका क्या होगा, आई थिंक, आई थिंक जो है सी स्पेंट जो है द इंटायर आफ्टरनून की बात हो रही है, डैश द फोन. तो देखो यहाँ पर किसकी बात हो रही है, डैश द फोन है, तो यहाँ पर जब भी फोन होगा तो यहाँ पर क्या होगा, ऑन द फोन होगा, है ना, तो ऑप्शन क्या होगा यहाँ पर बी राइट आंसर है, बी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, he fell and and was taken to dash hospital की बात हो रही है, आपको बताना करेक्ट आर्टिकल क्या होगा, कौन से आर्टिकल आपका करेक्ट होगा। तो यहाँ पर जब भी हॉस्पिटल होगा तो यहाँ पर नो आर्टिकल लगाना, ऑप्शन डी। चलो अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन फोर्टी सिक्स पूछा जा रहा है, choose the correctly spell word, बताओ कौन से ओकेशन बिल्कुल सही उत्तर है। तो ओकेशन की बात हो रही है तो वो double C A S I O N बिल्कुल सही उत्तर है, छियालीस का ए। चलो अगला प्रश्न देख लेते हैं, सैंतालीस number question, it is being read by us की बात हो रही है और यहाँ पर बताना एक्टिव वॉइस क्या होगा, एक्टिव वॉइस बताना है तो सिंपल सा है, ऑब्जेक्ट क्या अस को क्या होगा वी हो गया बिल्कुल। आ, जैसे देखो वी फोर लगा है तो जाहिर सी बात है बीइंग लगा तो वी फोर लगेगा ही, आ, जैसे वी के साथ क्या लगा आर लगेगा, रीड का क्या होगा रीडिंग, जो सब्जेक्ट है यहाँ पर ऑब्जेक्ट बन गया ऑप्शन डी। याद रखना ये आपका पैसिव फॉर्म में दिया गया है और इसको हमको एक्टिव बनाना है तो याद रखना क्या होगा वी आर रीडिंग इट होगा, ठीक है, ऑप्शन इसका डी। चलो बहुत बढ़िया जबरदस्त, चलिए बहुत बढ़िया जबरदस्त आंसर दे रहे हो आप लोग, बहुत सही। आ, चलो क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखिए, इसका आंसर लगे पूछा जा रहा है क्या incapable of being seen is dash की बात हो रही है और यहाँ पर बताना करेक्ट ऑप्शन क्या हुआ। तो देखो बीइंग सीन इज डैश की बात हो रही है तो 48 का क्या होगा, वेरी गुड, क्या होगा इनऑडिबल हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर उनचास पूछा जा रहा है, यहाँ पर देखो पूछा जा रहा है क्या सिनोनेम बताओ पीस का क्या होगा, पीस की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है यहाँ पर पीस की बात हो रही है, क्या शांति, अब इसका सिनोनिम क्या होगा, जल्दी जल्दी आंसर दो, जल्दी क्या होगा। 49 का आंसर क्या दे रहे हो, क्वाइट दे रहे हो ना, बिल्कुल सही उत्तर है, याद रखना क्वाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पचास। क्वेश्चन नंबर पचास क्या है, केक्स आर मेड बाय जो है हर एवरी संडे की बात हो रही है, इसका एक्टिव वॉइस बनाना तो बहुत ईजी है। एक्टिव वॉइस क्या होगा, देखो हर है तो सी का क्या होगा, हर का सी हो गया, ओके। अब देखो इज एम आर प्लस है तो ये जाहिर सी बात है वी फाइव लगेगा, यानी सी मेक्स होगा, केक्स होगा। अब जो सब्जेक्ट जो ऑब्जेक्ट है वो क्या है यहाँ पर, जो सेम उसको छोड़ देना है, जो लास्ट वाला पॉइंट है उसको यहीं पर डायरेक्टली ऐसे ऐसे छोड़ देना है, तो यानी ऑप्शन बी क्या होगा, सी मेक्स केक्स जो है एवरी संडे, यानी पचास का बी हो जाएगा, ठीक है। चलो जी बहुत सही। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ग्यारह इक्यावन नंबर क्वेश्चन, अब आंसर दीजिए। पूछा जा रहा है क्या, the antonym of जो है मिलिट्री, मिलिट्री मतलब क्या हो गया, मिलिट्री है, जैसे नहीं होता है मिलिट्री है, तो इसका विलोम क्या होगा, एंटोनम की बात हो रही है, इसका एंटोनम क्या हो जाएगा, तो सिविल हो जाएगा, ऑप्शन बी। चलिए बहुत बढ़िया, अब थोड़ा सा तेजी करते हैं, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बचा हुआ है। अब बताओ यहाँ पर पूछा जा रहा है एज डैश मी की बात हो रही है, तो एज के बाद क्या लगेगा, as dash me I will be जो है happy to lend a hand की बात हो रही है, यहाँ पर बताना करेक्ट प्रीपोजिशन बताना है। तो यहाँ एज क्या होता है, एज क्या होगा, as for, as for me होता है, क्या होगा, एज फॉर मी, फॉर लगेगा, तो ऑप्शन क्या होगा, एज के बाद आपका फॉर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन सी, ठीक है। एज के बाद हमेशा फॉर लगता है, है ना। कंडीशन देख लीजिए क्या हुआ, as for me I will be जो है happy to lend a hand होगा, ऑप्शन सी। चलो बहुत बढ़िया। ये देखो पचास क्वेश्चन में पचास क्वेश्चन लगभग सभी बच्चे ने करेक्ट कर दिए होंगे जो डेली क्लास करते होंगे, बहुत ईजी प्रश्न था। अब देखो पूछा जाए I dash जो है offer, I dash your offer की बात हो रही है, तो यहाँ पर क्या होगा, I accept होगा। एक्सेप्ट का स्पेलिंग क्या होता है, A double C E P T होता है, A double C E P T होता है ना, तो ऑप्शन क्या होगा बी। बहुत ईजी क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर है, will you give me dash sugar की बात हो रही है, तो यहाँ पर एनी शुगर तो लगेगा ही नहीं, मेनी भी नहीं लगता, मच भी नहीं लगता, लेकिन सम शुगर लगेगा, याद रखना यहाँ पर सम शुगर हो जाएगा, ऑप्शन क्या होगा फिफ्टी फोर का सी। चलो अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन पचपन है, I have nothing dash to say की बात हो रही है, और आपको बताना I have nothing क्या होता है, फर्दर होता है ना, F U R T H E further हो जाएगा, याद रखना ऑप्शन यहाँ पर क्या है फिफ्टी फाइव का सी। चलो अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन फिफ्टी सिक्स है, यहाँ पर बताना है कि ऑड वन आउट, मतलब इसमें से जो है ऑड कौन होगा। देखो नेफ्यू, नाइस हो गया, ब्रदर, ये सभी एक ही आता है कंडीशन जनरेशन में, लेकिन आपका अंकल अलग जनरेशन में आ जाएगा, तो यानी आपका 56 का ए होगा। चलो अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन है संतावन नंबर क्वेश्चन, देखिए अब आंसर दीजिए। पूछा जरा क्या he hopes to join dash university soon की बात हो रही है, तो ये क्या होगा, he hopes, he hopes to join the university soon होगा, यानी ऑप्शन क्या होगा बी इसका सही उत्तर है। चलो जी अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन है 58 पूछा जरा क्या, Japan is also called dash of rise of the, आपको पता होगा ये land of the rise option आप लोग एट क्लास में भी उगते हुए सूरज का देश किसे जापान का सुने हैं ना, याद रखना ऑप्शन ए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन में उनसठ, बस इसके साठ ही क्वेश्चन ग्रामेटिकल होता है, चालीस आपका बुक का होता है।
पूछा जाए dash you got any money की बात हो रही है, तो देखो गॉट, जैसे गॉट गॉट we to है यहाँ पर है ना, गॉट क्या है, we to है we three, we three है। हाँ, जैसे we three हमको दिख गया तो कौन से ऑप्शन चूज करोगे, तो अब जैसे यू है तो यू के साथ तो हैव लगेगा, ना कि आपको हैज लगेगा। तो सिंपल सा थोड़ा सा लॉजिक लगा के इस क्वेश्चन का आंसर क्या दोगे, बी दोगे, बिल्कुल, यानी 59 का ऑप्शन बी सही उत्तर है। चलिए साठ नंबर है, who can prevent dash prevent me जो है डैश डूइंग दिस की बात हो रही है, यहाँ पर कौन से ऑप्शन क्या होगा, तो देखो who can prevent me from doing होगा, क्या लगेगा, मी के बाद आपका फ्रॉम लगेगा, याद रखना ऑप्शन है इसका बिल्कुल सही जवाब है। चलो 60 में से मेरे ख्याल से अगर डेली जो क्लास करते हैं उन्होंने 50 क्वेश्चन का तो यूं ही करेक्ट कर दिया, क्वेश्चन में कुछ दम ही नहीं था, डेली क्लास करते हुए तो आराम से आंसर दे सकते। तो अब जो है ये सारे क्वेश्चन को हम डिटेल, अब ये बुक का है लाइन, जैसे मान लीजिए ये पूछा जाए कहाँ से लिया गया ये पूरा पंक्ति, तो सिंपल सा आपको हम, हम आपको एक थोड़ा सा लॉजिक देते चलेंगे और आंसर आप लोग बताते चलना है। हमने आपको पहले भी ये सारा हमने बता चुके हैं ऑलरेडी, तो आपको सिर्फ क्वेश्चन देखना है और आंसर बताना है, क्वेश्चन देखना है और आंसर बताना है, ठीक है। क्वेश्चन देखना है और क्या करना है, आंसर देना है, क्योंकि हमने लॉजिक पहले भी हम आपको बता चुके हैं, जैसा कि आपको पता होगा, याद रखना ये लॉजिक का है, जो भी ग्रामेटिकल जो पंक्ति वाला जो होता है ना क्वेश्चन, आपको वो सारे प्रश्न को लॉजिक से ही याद रखना है। लॉजिक मतलब क्या वर्ड देखेंगे, जो ऑप्शन मेरा जो है करेक्ट होगा वही आपको जो है करेक्ट करना है। अच्छा कोई बात नहीं, शिल्पी पांडे लिख रहे हैं सर जी हाथ दर्द हो रहा है, हाथ दर्द हो रहा है तो आंसर मत दो, आ, सिर्फ वीडियो देखो, मतलब क्लास देखिए, आंसर मत दो। जिनका भी हाथ दर्द कर रहा है आंसर मत दीजिए, ठीक है, सिर्फ आंसर देखिए, मन में आंसर दो कि हाँ भाई इसका आंसर ये होगा, इसका आंसर ये होगा, मन में ही आंसर देना है। क्या करना है, मन में ही आंसर देना है कि हाँ, मतलब अंदर से अंदर मन में ही मन चलना चाहिए आंसर, ठीक है ना, ओके। आ, चलो आंसर देना शुरू कीजिए आप लोग। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, अब आंसर लगो। देखिए प्रश्न है सम ऑफ द जो है immediate and brilliant result of modern जो है मॉडर्न है ना इन इन्वेंशंस are to maddening जो है टू रेसिस्ट is from की बात हो रही है, यानी जो पंक्ति है कहाँ से ली गई है, तो सिंपल से आपको पूरे पंक्ति याद करने की जरूरत नहीं है। हम आपको एक तरीका देता हूँ, जब भी मॉडर्न मिले या इंडियन मिले, इंडियन सिविलाइजेशन मिले, ध्यान दीजिएगा सब भी क्या मिले, सिविलाइजेशन मिले पंक्ति में, कहीं भी अगर पंक्ति में सिविलाइजेशन मिले या आपका कल्चर मिल जाए या आपका एंसेस्टर मिले, A N C E S T ancestor मिले, ये सब में चार में से एक वर्ड आपको एग्जाम में मिलेगा। इस तरह का क्वेश्चन आपको एक मार्क्स ये क्वेश्चन दिलाएगा। सिविलाइजेशन मिले, कल्चर मिले, एंसेस्टर मिले, मॉडर्न मिले, इसमें से कोई भी पंक्ति मिलेगा तो याद रखना इंडियन सिविलाइजेशन कल्चर से ये पंक्ति ली गई होगी। और जैसे इसमें लिया गया ये आपको क्या मिले, ध्यान दीजिए, सिविलाइजेशन मिले, कल्चर मिले, एंसेस्टर मिले या मॉडर्न मिले, ठीक है, कुछ भी अगर ये पंक्ति में अगर आपको वर्ड में कहीं पर दिखे तो याद रखना इंडियन सिविलाइजेशन कल्चर का ये ऑप्शन चूज करना है, ठीक है। दूसरा 62 में क्वेश्चन है, I can only assure you that I enter this office in a spirit of prayerful humility total dedication की बात हो रही है, ये पंक्ति कहाँ से ली गई है? तो देखो आपको ऑफिस दिखे, ऑफिस दिखे तो जैसे ही आपको ऑफिस दिखे तो याद रखना भारत इज माय होम लगा देना, और भारत इज माय होम जिसके लेखक डॉक्टर जाकिर हुसैन है, और इंडियन सिविलाइजेशन के लेखक कौन है? महात्मा गांधी हैं, ये भी याद रखना, ठीक है, याद रखना। चलो, और ये थर्ड प्रेसिडेंट भी थे, ये बहुत बढ़िया। चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरसठ पूछा जा रहा है Nanu Kaka was coming to Delhi, तो डैश की बात हो रही है, तो नानू काका जो आ रहे थे दिल्ली से किस लिए आ रहे थे? तो सी ए मिनिस्टर हो जाएगा, यानी तिरसठ का ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी होगा। बहुत सही। अगला क्वेश्चन है द कंडीशन ऑफ जो है, the condition of the Negroes was dash की बात हो रही है, तो क्या था कंडीशन ऑफ नेग्रो की बताओ? तो इस क्वेश्चन का क्या होगा? चौसठ का आंसर वेरी नाइस, क्या होगा? एपियलिंग हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा, एपेलिंग, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पैंसठ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ देखो बात हो रही है द डैश जो है must have made life much जो है प्लेसेंटर एंड मोर सिक्योर की बात हो रही है। देखो प्लेसेंटर भी यहाँ पर सही है, ठीक है, प्लेसेंटर जैसे दुखद हो गया ना, जैसे होता है ना दुखद, तो वही यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो इसमें कौन से ऑप्शन आपका करेक्ट होगा? बिल्कुल सही उत्तर दे रहे, क्या होगा? टाइमिंग ऑफ जो है डोमेस्टिक एनिमल्स, इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा ऑप्शन बी। चलो बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, छियासठ नंबर क्वेश्चन। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है क्या, एज सुन एज दी जो है work and the next morning and he would open the tin and examine जो है गॉड। देखो गॉड जैसे दिखा तो मार दोगे द आर्टिस्ट, जैसे गॉड दिखा, ये कहाँ से कौन से चैप्टर की पंक्ति है, तो द आर्टिस्ट का पंक्ति है। थोड़ा सा लॉजिक, जैसे गॉड दिखा तो याद रखना द आर्टिस्ट लगा देना, क्या लगाओगे? The artist. चलो अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में सड़सठ देखिए, इसका आंसर दो। इन मेनी ट्रेडिशनल, देखो जैसे ट्रेडिशनल की बात हो, देखो ट्रेडिशनल, ट्रेडिशनल जो है सोसाइटीज एंड रिलेशनशिप बिटवीन की बात हो रही है, तो जैसे देखो ट्रेडिशनल जैसे देखिए याद है ना mother and child option C है ना, more important than between husband and wife, यानी मदर एंड चाइल्ड, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। आ, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर अड़सठ। चलो अड़सठ नंबर क्वेश्चन देखिए, पूछा जरा क्या, the second chief source of newspaper revenue is, देखो द सेकेंड जो है चीफ सोर्स जो होता है न्यूज़पेपर का, वो क्या होता है, वो वेल्थ ऑफ द ओनर होता है, याद रखना, यानी जो मालिक का जो वेल्थ होता है वही होता है ना ओनर का, वो ऑप्शन क्या हुआ बी। चलो बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन में sixty nine, sixty nine number question देखिए, आंसर लगिए इसका क्या होगा, पूछा जा रहा है फॉर द नेक्स्ट, फॉर द जो है नेक्स्ट फोर और फाइव ईयर्स की बेंजे went on creating more houses for मोर हेंस की बात हो, हेंस जैसे हेंस देखिए थोड़ा सा लगा ना ये कहाँ कौन से चैप्टर की पंक्ति है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ये आपका द अर्थ का पंक्ति है, याद रखना ऑप्शन ए। चलो अगला प्रश्न देखिए क्वेश्चन नंबर 70 है, Indians are by nature dash की बात हो रही है, तो ये क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, ये आपका रिलीजियस हो जाएगा, याद रखना ऑप्शन बी होगा। अगला क्वेश्चन है Lomov is and dash of Stepan Chubukov, ये क्या कौन था, लोमोव तो नेवर था, तो ऑप्शन बी होगा। चलो अगला क्वेश्चन देखिए, Lomov wants to marry, Lomov किससे जो है चाहता था वो शादी करना, नटालिया, और नटालिया के ही प्यार में लोमोव पागल भी था, तो याद रखना ऑप्शन डी। चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, क्वेश्चन नंबर 73 पूछा जा रहा है क्या, एच ई वेट्स जो है worked for some times as a dash, तो एच ई वेट्स जो थे वो वर्कड किए थे for some times as a dash, किस लिए, मतलब किस रूप में इन्होंने वर्क किया था, डॉक्टर, जर्नलिस्ट या सिंगर या एक्टर की बात हो रही है, तो जब भी ऐसी वेट्स की बात होती है याद है ना जर्नलिस्ट हो जाएगा, यानी 73 का क्या होगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। जबरदस्त आंसर। देखो in Bangladesh dash is a kind of fair tolls, देखो इन बांग्लादेश याद रखना रुपथो का ऑप्शन डी। 74 का क्या होगा, ऑप्शन डी होगा, याद रखना। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 75, विच, विच स्टेट डज जो है Martin Luther King Junior want to see a developed state की बात हो रही है, तो कौन से स्टेट जो है आ, ये चाहते थे देखने के लिए developed state, Martin Luther King Junior ji की बात हो रही है। अब बताओ आंसर इसका क्या होगा, ऑप्शन क्या दे रहे हो, ऑप्शन सी, बिल्कुल Alabama is the right answer for this question, option C. चलो 76 देखिए आंसर लिखिए, how feeble is, how feeble जो है इज मेंस पावर जो है कौन से चैप्टर का पंक्ति है, तो याद रखना ये जो पंक्ति जो ली गई है sweetest love I do not go की ली गई है पंक्ति है, और इसके लेखक जॉन डन है, याद रखना। चलो अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 77 देखिए पूछा जा रहा है who decided to kill the snake की बात हो रही है। अब बताओ कौन से ऑप्शन इसका करेक्ट होगा, तो याद रखना who decided to kill the snake the poet himself होगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, I celebrate myself and sing myself, देखो माई सेल्फ मिल रहा है, माई सेल्फ मिल रहा है, तो जाहिर सी बात है सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ। ये ट्रिक याद रखना, ये ट्रिक याद रखना, एक मार्क्स ये क्वेश्चन आपको दिला देगा, ध्यान दीजिएगा। I celebrate myself and sing myself and what I assume you shall assume dash is from, पूछे डैश जो है डॉट डॉट इज फ्रॉम की बात हुई, कहाँ से पंक्ति है, तो याद रखना सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ, इसके लेखक वॉल्ट व्हिटमैन है। जब भी माई सेल्फ वाले ऑप्शन मिल जाए याद रखना सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर 79 है, स्टार्विंग जो है through the leafless dash wood की बात, sorry leafless wood dash run जो है स्कॉल्डिंग फॉर देयर फूड की बात हो रही है, तो याद रखना लीफलेस वुड जैसे ही पूछा जाए तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन ट्रॉल्स हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, अस्सी नंबर क्वेश्चन, इसका आंसर लगाओ।
अस्सी नंबर क्वेश्चन है क्या, आ, देखो सीजन ऑफ मिस्ट एंड जो है मेलो फ्रूट, फ्रूटफुलनेस इज फ्रॉम, ये पंक्ति कहाँ से लिया? देखो सीजन, जैसे सीजन देखिए तो एटुमन वाले ऑप्शन चूज कर लेना। 80 का क्या होगा बी, सीजन क्या हुआ एटुमन, है ना, ओ टू एटुमन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में इक्यासी है, who wrote song of myself, पूछा है हु रोट जो है किसने जो है रोट किया है song for, songs for my, songs for children की बात हो रही है, तो बोलोगे सर जी, आ, कि, किसने रोट किया बताओ, किसने लिखा, जल्दी जल्दी आंसर लगाओ। बहुत बढ़िया, जो भी शायद इसका वाल्ट डिला मेरे दे रहे हैं, वाल्टर डिला मेरे दे रहे हैं, बिल्कुल सही उत्तर है, बहुत सही। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 82 नंबर प्रश्न है, that there some corner of the foreign field, foreign field जैसे देखिए याद रखना इंग्लैंड, 82 का क्या देख देगा और 82 का सी, बस थोड़ा सा लॉजिक लगाओगे आंसर। देखो बात तो his brow is deeply lined with जो है thoughts, his head is highly जोमेट जो है डैश, हु इज द जो है पोएट डिस्क्राइबिंग की बात हो रही है, तब बताओ क्या होगा, तो इसका आंसर क्या होगा 83 का 80 Macavity is the right answer for this question, option B. चलो अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में 84 पूछा जा रहा है, the nearest dash was a thousand miles की बात हो रही है, तो आपको पता होगा क्या होगा 84 का आंसर, हाँ बिल्कुल टावर ऑफ साइलेंस होगा, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, ही लिफ्टेड, ही जो है lifted his head from his drinking जो है as cattle do, as cattle do from, देखो जैसे एज कैटल डू दिखे तो याद रखना कौन से ये पंक्ति ली गई है, ये स्नेक से ली गई है, याद रखना ऑप्शन ए। बस कौन से, बस थोड़ा सा लॉजिक पॉइंट आपको खोजना पड़ेगा। देखिए ओनली जो है sun knows how to sings has been compose, only जो सन जो है नोज हाउ टू सिंग्स जो है ये किन, ये किनके द्वारा लिखा गया है, इसके लेखक कौन है आपको बताना है, तो इसके लेखक जो है कमला दास जी हैं, ऑप्शन बी। बहुत बढ़िया। देखिए क्वेश्चन में 87 है, the poetess begs for dash from everybody की बात हो रही है, तो याद रखना द पोएटेस जो है बेग्स फॉर लव, कौन सा होगा लव वाले ऑप्शन यानी वी वन, ऑप्शन 87 का ए हो जाएगा। चलिए 88 नंबर क्वेश्चन देखिए, आ, पूछा जाए हु वाज जो है वे ऑफ द स्नेक की बात हो रही है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा स्नेक यानी द पोएट होगा, ऑप्शन ए होगा। पूछा जा रहा है dash is the master criminal, master criminal कौन है बताओ, तो बोलोगे सर जी ये तो मास्टर क्रिमिनल मैक्टिविटी है, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन में 90 देखिए, Rupert Brooke died of dash की बात हो रही है, ये आपका स्टेप सेमिया से जो स्टेप जो है सेमिया जो है इसके ही बीमारी के कारण रपर ब्रॉक की डाइड हुई थी। ये बेसिकली होता है क्या, खून को जो होता है थक्का बना देता, तो ऑप्शन बी। चलो अगला क्वेश्चन देखिए 91 number, English belongs to dash dash to the dash to the ancient dash family of language की बात हो रही है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा 91 का, हाँ ये आपका इंडो यूरोपियन जो है English बिलोंग्स करता है, तो ऑप्शन क्या होगा डी होगा। याद है English belongs to the ancient Indo European family of language है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में 92 जल्दी जल्दी करा रहा हूँ ताकि आपको कम से कम समय में ज्यादा क्वेश्चन हो जाए। फ्रॉम 1150 onwards English began to Emerge as a language of dash की बात हो रही है, आंसर लगाओ तो क्या होगा, emerge of a, emerge as a language of dash की बात हो रही है, तो इस क्वेश्चन का क्या होगा, ये आपका जो है लिटरेचर हो जाएगा, ऑप्शन बी होगा। याद रखना क्या होगा, याद रखना from 1150 onward English began of emerge as a language of literature, option B. 92 का क्या होगा, बी होगा। चलो बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें, question number, question number 93, question number 93 देखिए पूछा जा रहा है क्या आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। प्रश्न है after the, after the normal जो है, uh, conquest dash became the language of the kinds court, governments and education की बात हो रही है। तो देखो इस क्वेश्चन में आपको बताना है कौन से ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा, तो ऑप्शन ए होगा, French is the right answer for this question होगा। चलो अगला क्वेश्चन देख लीजिए। कर चलिए क्वेश्चन नंबर 94 आंसर कीजिए। Who wrote जो है पियर्स एंड फ्लोमेंट की बात बताओ, किनके द्वारा जो है लिखा गया, बताओ इसके लेखक कौन है, पियर्स एंड फ्लोमेन की बात हो रही है, आ, पलोमेन है ना, फलोमेन, लेकिन यहाँ पर पलोमेन है, ठीक है, याद रखना। पियर्स एंड फ्लोमेन की बात हो रही है, तो बताओ ये किनके द्वारा लिखा गया, जल्दी जल्दी आंसर लगाओ। हाँ बिल्कुल, देखो ये लिखा गया है लैंगलैंड के द्वारा, ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन बी। 94 का क्या होगा, बी, हाँ लैंगलैंड, बहुत सही। चलो बहुत बढ़िया। एक दो क्वेश्चन ऐसा है, अनपटान क्वेश्चन है, क्या करोगे, याद रखना ही पड़ेगा। चलो हु रोट किंग लियर की बात हो रही है, बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। एक दो क्वेश्चन थोड़ा सा एकदम पता लगेगा ही नहीं क्वेश्चन पूरा है क्या, लेकिन क्या एक आध याद ही रखो, कोई पर ऐसे भी 50 क्वेश्चन का ही बनाना है, है ना। बताओ हु रोट पूछा जा रहा है, किसने जो है लिखा, हु रोट किसने लिखा की बात हो रही है, किंग लियर की बात हो रही है, बताओ किंग लियर जो है किसने लिखा, मतलब इसके लेखक कौन है, ये प्रश्न पूछा जा रहा है। अब आंसर दो। 95 आंसर क्या होगा, विलियम शेक्सपियर, बिल्कुल सही उत्तर है, William Shakespeare is the right answer for this question. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 96 है, English is use as a second language. English second language कहाँ यूज होता है, इंडिया में होता है। फर्स्ट लैंग्वेज क्या है इंडिया का, हिंदी है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, today dash English is recognised as world language की बात हो रही है, तो जाहिर सी बात है अमेरिका होगा। 97 का क्या होगा, ऑप्शन ए। चलो अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 98 आंसर लगिए। देखो बात हो रही है क्या, प्रडिस लॉर्ड्स एज एंड डैश की बात हो रही है, तो इस क्वेश्चन क्या होगा, एपिक हो जाएगा, क्या होगा, एन एपिक होगा, ऑप्शन ए एपिक। चलो पूछा जाए आर एन टैगोर रोड, बताओ आर एन टैगोर ने जो है क्या लिखा, बताओ इन्होंने क्या लिखा, तो बोलोगे सर जी ये तो लिखे थे गीतांजलि, है ना, गीतांजलि के लेखक रविन्द्रनाथ टैगोर जी हैं, 99 का डी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, 100 में question, the expression Himalaya है ना, ब्लंडर यानी हिमालयन जो है ब्लंडर is frequently जो है यूज्ड इन डैश, English की बात हो रही है तो आपको पता होना चाहिए ये आपका अमेरिकन English होगा, ऑप्शन क्या होगा, बी होगा। चलो अब इस क्वेश्चन का आप जो है यहाँ पर पूछा गया क्या, राइट एन एसे एनी वन, आपको कि-, किसी पे एनी वन पे एसे लिखना है। जैसे यहाँ पर है देखो यूज ऑफ इंटरनेट हो गया, इंटरनेशनल योगा डे हो गया एंड इंडियन फेस्टिवल, ये सभी पर आपको क्या करना है, एसे लिखना है। आप बताओगे बोलोगे सर जी इसका सब्जेक्टिव क्वेश्चन।
ओके चलो अभी फिलहाल आप सभी को ना अभी टेस्ट लगवाते हैं, ठीक है, English का भी टेस्ट लगवाते हैं एंड उसके बाद आपको छुट्टी। देखो आप सभी को शानदार जबरदस्त तरीके से तैयारी करने के लिए गूगल में Education Galaxy आपको सर्च कीजिए, सबसे ऊपर जैसे सर्च करोगे सबसे ऊपर आपको वेबसाइट दिखेगा, सिंपली यहाँ पर आपको क्लिक करना है एंड जैसे यहाँ पर आप लोग क्लिक कीजिएगा आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पर आपका जो स्ट्रीम दिखेगा साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स और मेंटी टेस्ट, है ना। तो सिंपली आपको साइंस स्ट्रीम वाले स्टूडेंट साइंस में आ जाना, बाकी सभी का सेम ही होता है, ठीक है। अब यहाँ पर जब आओगे यहाँ पर आपको सारे विषयों के कंटेंट अवेलेबल है, आपको नोट्स बिल्कुल भी नहीं बनाना, क्योंकि जितने समय में अगर नोट्स बनाने की कोशिश करोगे उतने समय में आप सभी को क्या करना है, याद कर लेना है। तो क्यों टाइम वेस्ट करें नोट्स बनाने में, है ना, उससे तो बढ़िया है आराम से शानदार तरीके से याद कर ले और एग्जाम की जबरदस्त तरीके से तैयारी कर ले। तो जो भी सब्जेक्ट, जैसे मान लीजिए अगर आपको हिंदी की तैयारी करना है तो हिंदी वाले सेक्शन में आना है और यहाँ पर आप लोग जब आओगे यहाँ पर देखिए सभी विषयों मतलब ए टू जेड चैप्टर का आपका देखिए तेरह का तेरह चैप्टर का यहाँ पर ऑब्जेक्टिव पड़ा है और आपको सिंपली आना है, क्वेश्चन आपको ओपन करना है और यहाँ पर देखिए क्या जबरदस्त तरीके से क्वेश्चन और आंसर है, एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से पढ़ना और याद कर लेना है, ठीक है ना। इस तरह आपको करना है। दूसरा चैप्टर हो गया, अभी एक और चैप्टर, अभी इसी तरह आपको सबसे पहले ध्यान से देखिए इस तरह आकर आपको जो है तैयारी कर लेना हिंदी में, ठीक है। और English की भी तैयारी करना तो English वाले सेक्शन में आपको सिंपली क्लिक करना, डेली प्रैक्टिस करना, डेली जो है आपको यहाँ पर विजिट करना है। जैसे first chapter Indian civilisation culture में आए, देखो फर्स्ट चैप्टर ओपन हुआ और यहाँ पर आपको एक एक क्वेश्चन को पहले बढ़िया तरीके से पढ़ लेना और उसके बाद एग्जाम की जो है शानदार तरीके से तैयारी में एक एक क्वेश्चन पहले याद कर लेना एंड उसके बाद एंड उसके बाद आप सभी को क्या करना है, नीचे आकर आपको टेस्ट लगा लेना है, यहाँ स्टार्ट पे क्लिक करना है एंड उसके बाद आपको टेस्ट पर क्लिक करना है, नेक्स्ट पर, उसके बाद नाम आएगा और टेस्ट लगाना शुरू करना है। तो आप लोग देरी नहीं कीजिए, शानदार ज़बरदस्त तरीके से तैयारी के लिए आप लोग आइए, सभी विषयों का कंटेंट है, आप लोगों को Education Galaxy सर्च कीजिए, शानदार और ज़बरदस्त तरीके से तैयारी में लग जाइए, ठीक है। जितने भी स्टूडेंट हैं जरूर आपको विजिट करना है और ज़बरदस्त तरीके से तैयारी में लग जाना है। वीडियो पसंद आया लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करना और कमेंट जरूर करना आज का सेशन आपको कैसा लगा, ठीक है ना। आ, चलो।